आज में बतारी हूं आस्टीन के लिए बिल्कुल सिंपल और अच्छा एक यूनिक सा डिजाइन तो यहां पर मैं सबसे पहले आस्टीन की नंबाई चोड़ा आप लोगी तो यहां में जो हमें नॉर्मल रखनी नंबाई होती है आस्टीन की उससे हमें तर्किमें 3-4 इंच ए पिए अब यहां पर हमें चोड़ाई नाप लेंगे तो इस तरह से लंबाई यहां पर इस तरह पर निशान लगांगी इसमें जो नॉर्मल आस्टिंगी कटिंग होती है सेम वही होगी बस इसकी हमें थोड़ी सी नंबाई इसमें ज्यादा रखनी होगी अब यहां पर एक इंच का निशान इस तरह से लगाएंगे लों तो यह हमारा साइड वाला हिस्सा होगा और यहां पर हम निशान को इस तरह से मिला लेंगे तो हम यहां यह कर वाला निशान लेंगे इसमें अब यहां पर इसको इस तरह से कटिंग कर लेंगे तो यह कटिंग हमारी इल्कुल नॉर्मल आस्टिंग वाली है अब यहां पर इस यहां पर जितनी हमारी आस्ती in आगे से हैं तो हम इतनी रम्भी पर इसको लेंगे कि यहां पर हमें इसका से डबल करकें इसको यहां पर यह इतनी आपर जब रधिन जरूरत हो आप इतनी रे सकते हैं काल ग है अब यहां पर हमें कुछ भींनी करना है सर यहां प近 इसे ऐस तरह से उचों ने ना हैं तरह एस फोल कर देना नाहें तो यहां पर लास्टिक नहीं बॉन केभर रोगाते हुए consistent इपना दूल्ध र्ज महीं हानक तो यहां म behaviour कि यहांमें यहां पर नहीं यहां पर नेखा बनाना होगा यहां पर हमें किसी भी पंची वज़े से इस लाग सिक को इसके अंदर गुजारना होगा तो यहां पर इसमें सेंटर में इसमें पिन डालूगी तो यहां एक सिरगों पकड़के रखना है ताकि यहां पर प्लास्ट जियां से निकलना जाए तो यहां पर इसको पूरा पर रो लेंगे हैं अब इसके किनारे को जो है हम यहां पे इसमें सिलाय लगा के इसको पक्र कर लेंगे ताकि लास्ट जो है निपल न जाए तो यहां पर दोनों लास्ट इसको इस तरह से खेचंगी में तो यह हर तरफ बराबर की चुने आ जाएंगी चोंें पूरेन नब बराबर की चुने आ डवन पूरे में अब यहां पर इसमें एक सेंटर की चौराय लगाएंगे हम तो इससे हैक्ञाटि पेहन पर प्रम्र्णी यहां पर पूरेक है यहां पर इसको डबल पोल करके हम शाइट की सलाई लगा लिए हमें वही लगानी होगी जो हम नाओमनी लगाते हैं तो यहां पर बस एक इंच का मार्चन देते दे पूरी सलाई लगा लिए अब मैं इसको सीदा करते दिखाती हूं आपको सीदा հहे कि बलुन बला इसमें लुपा गिये इसको शट के साथ लगाते दिखाती हूं आपको तो इसको अशनी विदाहन्य तयार है